नमस्कार दोस्तों, ई duco series में मैं सुभाष आपको फिर से स्वागत करता हूं। आज हम लोग देखेंगे प्रश्नावली प्रश्नावली 8.3। यह प्रश्नावली 8.3 के अंदर जो सात गो सवाल दिया हुआ है, निश्चित है कि आज के इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसी से सातों सवाल से एक निश्चित आपको पेपर में देखने को मिलने वाला है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया पहले इसे सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को शेयर जरूर कर दे। देखिए तो प्रश्नावली 8.3 में क्वेश्चन नंबर एक का पहला क्या है, इसी को सबसे पहले हम लोग देखेंगे। क्या है सबसे पहले यह एक के एक में साइन 18 डिग्री बटा कॉस बहत्तर डिग्री है, तो इसका मान बदलना है। इसके पिछले वीडियो में इस पर आधारित एक सवाल पहले बनाया जा चुका है और यहाँ फिर से उसी तरह के यह सवाल मिल गया। देखिए सबसे पहले बोले थे कि यह पूरक कोण पर आधारित है सवाल, तो जांच कर लिया जाएगा कि इसका जो angle यानी कि कोण का मान है तो पूरक हो रहा है कि नहीं। अगर यह दोनों कोण जैसे कि 18 डिग्री और 72 डिग्री दोनों मिलके कितना हो गया 90 डिग्री, अगर दोनों मिलके 90 डिग्री हो गया तो कहा जाए कि यह दोनों आपस में पूरक कोण का निर्माण कर रहा है। तो जब पूरक कोण का निर्माण करता है ना, तो उस स्थिति में किसी एक को बदल दिया जाता है। अगर इसको बदला जाएगा तो इसको नहीं बदला जाएगा, और अगर इसको बदला जाएगा तो इसको नहीं बदला जाएगा। किसी भी एक को बदलना है, दूसरे को नहीं बदलना है। तो यहाँ हम लोग ऊपर वाले यानी कि साइन 18 डिग्री को ही बदलने का प्रयास करेंगे। देखिए क्या है कि साइन 18 डिग्री के बदला में 18 के बदला में हम लोग क्या लिख सकते हैं, 90 डिग्री माइनस बहत्तर डिग्री। जब 90 में से बहत्तर घटेगा तो 18 मान रहेगा, यानी कि 18 के बदला में हम लोग 90 माइनस बहत्तर आसानी से लिख सकते हैं। और बाटा में यह पहले से ही है कॉस बहत्तर डिग्री। तो देखिए यहाँ साइन 90 माइनस थीटा के रूप में है, साइन 90 माइनस 90 डिग्री माइनस थीटा, यह क्या होता है कॉस थीटा। साइन थीटा हो जाता है कॉस थीटा में और कॉस थीटा बदल जाता है साइन थीटा में। तो यहाँ क्या है, साइन थीटा के रूप में है, साइन 90 माइनस थीटा के रूप में है, तो साइन बदल जाएगा कॉस में, यानी कि इसके बदले में हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, कॉस बहत्तर डिग्री है तो बहत्तर डिग्री बाटा और यह कॉस पहले से ही बहत्तर डिग्री है, यानी कि ऊपर भी कॉस बहत्तर डिग्री आ गया और नीचे भी कॉस बहत्तर डिग्री आ गया, जो कि दोनों कट के इसका मान कितना आ गया, वन आ गया। इस तरह के सवाल ऑब्जेक्टिव में जरूर आपको देखने को मिलेगा। अब हम लोग क्वेश्चन एक का दूसरा देखेंगे। देखिए क्या दिया हुआ है, टेन टेन छब्बीस डिग्री बाटा में कॉट चौसठ डिग्री, टेन छब्बीस डिग्री बाटा कॉट चौसठ डिग्री का मान ज्ञात करना है। तो इसके मान को ज्ञात करने के लिए सेम टू सेम प्रोसेस बताया जा चुका है। इसके पिछला सवाल जैसे बनाया गया है तो उसी के जैसा इसको भी बनाना है। क्या है कि पहले जांच किया जाएगा कि दोनों आपस में पूरक कोण है कि नहीं है। यह 26 डिग्री और चौसठ डिग्री जब दोनों का मान मिलके 90 डिग्री हो जाएगा तो कहा जाएगा कि यह दोनों आपस में पूरक कोण है, अन्यथा नहीं। तो यहाँ पूरक कोण के लिए छः चार दस हासिल एक और छः दो आठ एक नौ, यानी कि दोनों मिलके 90 डिग्री हो रहा है। तो इसके आधार पर एकदम निश्चित हो गया कि यह दोनों आपस में पूरक कोण का निर्माण कर रहा है। तो बोला गया है कि इस तरह के सवाल में जब दोनों पूरक कोण होता है आपस में तो कोई भी एक को बदलना है। अगर ऊपर वाला बदला जाएगा तो नीचे वाला नहीं, और नीचे वाला बदला जाएगा तो ऊपर वाला नहीं, किसी एक को बदल कर बनाना है। तो अभी हम फिलहाल ऊपर वाले को बदल के बना रहे हैं सवाल को, आपको होमवर्क के रूप में नीचे वाले से भी बदल कर एक बार बनाने का कोशिश करना है और देखना है कि आंसर आ रहा है कि नहीं। तो देखिए क्या है कि टेन नब्बे में से कितना घटाया जाए कि 26 रह जाएगा, यानी कि टेन नब्बे माइनस इसके लिए चौसठ डिग्री लिखा जा सकता है। जैसे कि यहाँ चौसठ है तो वही चौसठ डिग्री के रूप में लिखा जा सकता है। जब 90 में से चौसठ डिग्री घटेगा तो 26 डिग्री ही आएगा, यानी कि टेन छब्बीस के बदला में हम लोग क्या किए कि 90 माइनस चौसठ के रूप में लिख दिए हैं, जिससे कि समीकरण पर किसी प्रकार का प्रभाव अंतर नहीं पाया जाएगा। और बाटा में पहले से ही है कॉट चौसठ डिग्री, तो यह चौसठ डिग्री ज्यों कहते हो। यहाँ देखिए यह जो सूत्र बताया गया है टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, तो टेन बदल जाता है कॉट थीटा में और कॉट बदल जाता है टेन थीटा में। इसी तरह से साइन बदल जाता है कॉस में, कॉस बदल जाता है साइन में, कॉसेक बदल जाता है सेक में, सेक बदल जाता है कॉसेक में। तो यहाँ टेन नब्बे माइनस थीटा को बदला जाएगा तो क्या हो जाएगा, टेन नब्बे माइनस थीटा के रूप कॉट थीटा में हो जाता है और थीटा के जगह पर यहाँ कितना है चौसठ डिग्री के रूप में मान को लिखना है। तो लिख सकते हैं इसके लिए कॉट चौसठ डिग्री बाटा यह भी है पहले से ही कॉट चौंसठ डिग्री, जो कि कॉट चौंसठ डिग्री और नीचे भी कॉट चौंसठ डिग्री, यह दोनों मान कटेगा तो इसका मान रियल कितना आ गया, वन आंसर आ गया। कि अब क्वेश्चन एक के तीसरा देखना है। एक के तीसरा में क्या दिया हुआ है सवाल, कॉस 48 degree minus sine 42 degree. Same to same यह भी सवाल देखा जाए तो उसी के जैसा है। उसमें क्या था कि ऊपर नीचे बाटा के रूप में दिया हुआ था और यहाँ माइनस के रूप में दिया हुआ है। तो चाहे जिस रूप में भी दिया हो, अगर देखिए एक बार क्या होता है, साइन बदलता है कॉस में और कॉस बदलता है साइन में। इसी तरह से कॉसेक थीटा बदलता है क्या, सेक थीटा में, और सेक थीटा बदलता है कॉसेक थीटा में। इसी तरह से क्या होता है कि tan थीटा बदल जाता है कॉट थीटा में और कॉट थीटा बदल जाता है tan थीटा के रूप में। तो अगर यहाँ साइन और कॉस यह दोनों यहाँ आपस में बदलने वाला है और इसी दोनों के यह जो मान दिया हुआ है कोण का, अगर यह दोनों आपस में मिलाया जाएगा और दोनों को कोण मिलाने के बाद 90 डिग्री हो जाएगा, यानी कि कहा जाएगा कि यह दोनों आपस में पूरक कोण का निर्माण कर रहा है। और जब पूरक कोण का निर्माण कर रहा होगा तो उस स्थिति में किसी भी एक को आसानी से बदलकर आसानी से सवाल को बनाया जा सकता है। तो देखिए 48 डिग्री और 42 डिग्री यह दोनों मिलकर कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। तो 90 डिग्री जब हो गया यानी कि यह बात निश्चित हो गया कि यह दोनों आपस में पूरक कोण का निर्माण कर रहा है। तो जब आपस में यह दोनों मिलके पूरक कोण का निर्माण कर रहा है तो दोनों में से किसी भी एक के मान को बदलकर सवाल को बना लेना है। तो यहाँ देखिए इसको भी बदलकर बनाया जा सकता है या इसको भी बदलकर बनाया जा सकता है। जब इसको बदलिएगा तो इसको नहीं बदलना है, आ इसको बदलिएगा तो इसको नहीं बदलना है। फिलहाल हम यहाँ इसको बदलकर सवाल को बना रहे हैं, आपको होमवर्क के रूप में इसको बदल के भी एक बार बनाकर देखना है, जांचना है। तो देखिए क्या है कि हम लोग लिख सकते हैं कॉस, यहाँ 48 डिग्री के बदले में हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉस 90 माइनस बयालीस डिग्री, क्योंकि जब 90 में से 42 डिग्री घटेगा तो 48 डिग्री हो जाएगा। अब यहाँ देखिए कि यह 42 है तो यही angle यहाँ लिखा जा सकता है, यानी कि 90 में से 42 घटेगा तो 48 डिग्री आएगा, और यह माइनस में सेम टू सेम यह ज्यों का त्यों इसको लिख दीजिए, क्या है, साइन 42 डिग्री। तो देखिए उसके बाद साइन बदलता है कॉस में और कॉस बदलता है साइन में। जैसे कि यहाँ कॉस 90 माइनस थीटा के रूप में है तो कॉस साइन के रूप में लिख लिख सकते हैं हम लोग, तो इसका मान हो जाएगा साइन, यहाँ थीटा का कितना है मान? 42 डिग्री, तो साइन 42 डिग्री और माइनस में साइन 42 डिग्री, यहाँ भी साइन 42 डिग्री का मान है और यहाँ भी साइन 42 डिग्री है, यह प्लस में है और एक बार यह माइनस में है, तो यह घटेगा, यानी कि पाँच में से पाँच घटेगा तो कितना होता है जीरो, यह पाँच पाँच कट के तो जीरो हो जाएगा। इसी तरह से कह सकते हैं कि साइन बयालीस डिग्री प्लस में है और साइन बयालीस डिग्री माइनस में है, तो दोनों आपस में कट जाएगा, तो इसका मान कितना आ गया जीरो आ गया। इस तरह के सवाल ऑब्जेक्टिव में आपको जरूर देखने को मिलने वाला है। देखिए अब हम लोग पहला के चौथा सवाल देखेंगे, क्या है, कॉसेक, कॉसेक 31 डिग्री माइनस में सेक उनसठ डिग्री है। तो यहां भी सेम टू सेम उसी के जैसा सवाल है, तो इस स्थिति में भी जांच कर लिया जाएगा कि जो कोण का मान है पूरक है कि नहीं है। यहाँ 31 डिग्री और उनसठ डिग्री यह दोनों मान मिल के कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। और जब 90 डिग्री हो जाएगा यानी कि यह निश्चित हो गया कि दोनों मिल के पूरक कोण का निर्माण कर रहा है। तो जब दोनों मिल के पूरक कोण का निर्माण कर रहा होगा तो दोनों में से किसी एक को बदल दिया जाएगा, इसको बदला जाएगा तभी भी बनेगा या इसको बदला जाएगा तभी भी बनेगा। तो देखिए क्या है कि कॉसेक, कॉसेक यहाँ 31 डिग्री के बदला में हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉसेक 90 माइनस में उनसठ डिग्री। जब 90 में से उनसठ घटेगा तो इसका मान कितना हो जाएगा, 31 के बराबर होगा। यानी कि 31 के बदले में हम लोग लिख सकते हैं 90 माइनस उनसठ। यहाँ 90 में से ही क्यों लगाया घटाया जाता है, क्योंकि यह सूत्र ही होता है और यह सूत्र पूरक कोण के लिए होता है, इसीलिए पूरक कोण तो दो मिलाकर 90 डिग्री होता है, तभी तो वह जैसे कि यह और यह दोनों मिलके कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा, तो इसीलिए यहाँ 90 डिग्री का रूप लगाया जाता है। और माइनस में सेक कितना है, उनसठ डिग्री। उसके बाद क्या है कि देखिए बताए थे कि कॉसेक 90 माइनस थीटा कॉसेक होता है सेक थीटा में, और सेक थीटा बदलता है कॉसेक थीटा में। तो कॉसेक 90 माइनस थीटा के रूप में है, कॉसेक 90 माइनस थीटा, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, सेक थीटा के रूप में लिख सकते हैं। तो यानी थीटा की जगह पर कितना है, उनसठ डिग्री है, तो इसका मान कितना हो जाएगा, सेक उनसठ डिग्री माइनस सेक उनसठ डिग्री, जो कि सेक उनसठ डिग्री और यहाँ माइनस में सेक उनसठ डिग्री, जो कि यह एक बार प्लस में है और एक बार माइनस में है, तो इस स्थिति में भी यह दोनों कटेगा, तो कटने के बाद में क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री इसका मान आंसर आएगा।
अब प्रश्नावली 8.3 के क्वेश्चन नंबर दो के देखिए अंदर दो सवाल दिया हुआ है, जिसमें कि पहला हम लोग अभी पहले बनाएंगे। तो दूसरा के पहला सवाल कितना है, टेन अड़तालीस डिग्री, उसके बाद है टेन तेईस डिग्री, उसके बाद है टेन बयालीस डिग्री और टेन सड़सठ डिग्री बराबर वन। सवाल में क्या लिखा हुआ है, दिखाए कि इतना बराबर वन, यानी कि कहा जा सकता है कि यह कहना चाह रहा है कि जांच कीजिए, सत्यापित कीजिए, प्रूव्ड कीजिए कि इसका मान इसके मान के बराबर आएगा, यानी कि एल एच एस और आर एच एस दोनों को साबित करके दिखाना है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग इस तरह के सवाल के लिए बार-बार एक ही बात बता रहे हैं कि जांच करना है आपको। सबसे पहले यह जांच करना है कि इसमें से कौन कौन कोण मिलकर पूरक कोण का निर्माण करेगा। जो भी मिलकर अगर पूरक कोण का निर्माण करेगा तो उस दोनों में से किसी एक को बदला जाएगा और दोनों में से किसी एक को बदलकर सवाल को आगे बढ़ा जाएगा। तो देखिए तो यहाँ टेन अड़तालीस डिग्री और टेन बदलता है किसमें, कॉट में। तो यहाँ तो इससे टेन, टेन से मतलब तो नहीं है, टेन यहाँ टेन से मतलब देखिए ध्यान देना है फिर से कि टेन अड़तालीस डिग्री है और टेन बदलता है कॉट में, तो टेन अड़तालीस डिग्री और तेईस डिग्री मिलकर क्या नब्बे डिग्री होता है, नहीं होता है, तो इसीलिए यह दोनों आपस में मतलब नहीं है। इसी तरह से देखिए टेन अड़तालीस डिग्री और यहाँ अड़तालीस डिग्री और बयालीस डिग्री, यह दोनों मिलके बयालीस डिग्री अड़तालीस डिग्री मिलके नब्बे डिग्री का निर्माण कर देगा, यानी कि यह दोनों आपस में पूरक कोण का निर्माण कर रहा है। इसी तरह से कह सकते हैं कि टेन तेईस डिग्री और यहाँ टेन सड़सठ डिग्री, तो सड़सठ डिग्री और तेईस डिग्री यह दोनों आपस में मिल के नब्बे डिग्री बना देगा, यानी कि यह दोनों मिल के आपस में पूरक कोण का रूप तैयार कर रहा है। तो यह दोनों में से किसी एक को बदल दिया जाएगा, इसी तरह से इस दोनों में से किसी एक को बदल दिया जाएगा और उसी के आधार पर देखा जाएगा। देखिए क्या है कि हम लोग इस दोनों में से इसी को बदल दे रहे हैं और इस दोनों में से भी इसी को बदल दीजिएगा। तो यहाँ लिख सकते हैं हम लोग, क्या लिख सकते हैं कि टेन अड़तालीस के लिए क्या लिख सकते हैं कि नब्बे माइनस बयालीस, टेन अड़तालीस के बदला में नब्बे माइनस बयालीस लिख सकते हैं, क्योंकि बयालीस घटेगा नब्बे में से अड़तालीस के बराबर ही रहेगा, अड़तालीस के बदला में इतना लिखा जा सकता है।
ऐसे ही क्या है कि टेन यहाँ तेईस डिग्री है तो इसके लिए टेन नब्बे माइनस नब्बे माइनस यहाँ सड़सठ डिग्री लिखा जाएगा। जब यह नब्बे माइनस सड़सठ यानी कि नब्बे में से सड़सठ घटेगा तो तेईस के बराबर होगा, यानी कि तेईस के बदले में नब्बे माइनस सड़सठ आसानी से लिखा जा सकता है। तब उसके बाद क्या है कि इस दोनों में से इसको बदल दिए है तो फिर इसको बदलने की जरूरत नहीं है। इस दोनों में से एक को बदलना था तो इसको बदल दिए है, फिर इसको बदलने की जरूरत नहीं है, यानी कि यह दोनों बदल गया है तो इस दोनों को कोई भी बदलने की जरूरत नहीं है। तब यहाँ क्या हो जाएगा कि टेन बयालीस डिग्री और यहाँ क्या हो जाएगा टेन सड़सठ डिग्री। अब देखिए कि टेन थीटा का यह जो सूत्र होता है क्या होता है कि टेन नब्बे माइनस थीटा क्या बन जाता है कॉट थीटा। तो यहाँ टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा, यानी कि थीटा की जगह पर कुछ भी हो सकता है कोण का मान। तो टेन नब्बे माइनस थीटा यहाँ इसी रूप में है, टेन नब्बे माइनस थीटा यानी कि थीटा की जगह पर बयालीस डिग्री है, तो यहाँ हम लोग लिख सकते हैं कि कॉट बयालीस डिग्री, यानी कि इसका मान क्या हो जाएगा कि कॉट बयालीस डिग्री। और इसी तरह से टेन नब्बे माइनस सड़सठ है तो इसको इसके लिए भी हम लोग टेन को बदल के कॉट में लिखा जा सकता है। क्या हो जाएगा कि कॉट सड़सठ डिग्री है तो सड़सठ डिग्री इंटू उसके बाद यह टेन बयालीस है तो टेन बयालीस और टेन सड़सठ है तो इसको भी टेन सड़सठ अभी चलाया ही जाएगा। देखिए कुछ ध्यान देने वाला बात है, यहाँ कॉट बयालीस डिग्री और टेन बयालीस डिग्री, एक सूत्र बताया गया था कि tan theta into cot theta बराबर वन होता है। जैसे कि इसको सिद्ध करके भी बताए थे कि इसका मान अनुपातिक p बाई क्या होता है, p बाई बी होता है, और कॉट का क्या होता है b बाई पी होता है। तो यह b b कटेगा, p p कटेगा, तो इसका मान कितना आएगा यानी कि वन आएगा, जो कि यह हंड्रेड परसेंट सत्य सूत्र है। तब इस बयालीस डिग्री मान और यह भी बयालीस डिग्री मान को एक साथ लिखिए जिससे कि यह सूत्र इसके लिए अप्लाई हो जाएगा। तो हम लोग लिख सकते हैं कि कॉट बयालीस डिग्री इंटू टेन बयालीस डिग्री, फिर यहाँ कॉट सड़सठ डिग्री और टेन सड़सठ डिग्री, या देखिए tan theta into cot theta या cot theta into tan theta, आगे पीछे लिखने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। दो गुने तीन लिखिएगा तभी भी छः आएगा, और चाहे तीन गुने दो लिखिएगा तभी भी आगे पीछे लिखने से उसमें कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। तो इसके बदला में क्या है कि इसके लिए हम लोग लिख सकते हैं कि कॉट सड़सठ डिग्री इंटू टेन क्या है सड़सठ डिग्री। तब सूत्र को जब यह अप्लाई कर दिया जाएगा यानी कि लगा दिया जाएगा तो इसके बदला में मान कितना आ गया वन।
अब इसी तरह से इंटू इसके बदले में मान कितना आ गया वन, तो इसका भी मान वन आ गया। जब एक में एक से गुना कर दिया जाएगा तो एक ही आएगा, जो कि यही तो सिद्ध करना था, यह मान निकालना था, यानी कि हम लोगों का यह प्रूव्ड हो गया। देखिए क्वेश्चन दूसरा के दूसरा में क्या है दिया हुआ है, कॉस अड़तीस डिग्री, आगे क्या है कॉस बावन डिग्री माइनस में साइन अड़तीस डिग्री, उसके बाद फिर से साइन बावन डिग्री बराबर में जीरो। यह इसको भी दिखाना है कि यह मान बराबर होगा कि नहीं। तो देखिए यहाँ क्या है कॉस अड़तीस डिग्री और यहाँ कॉस बावन डिग्री, साइन अड़तीस डिग्री साइन बावन डिग्री, यह दोनों आपस में अड़तीस डिग्री और बावन डिग्री में जोड़ा जाएगा, बावन डिग्री अड़तीस डिग्री तो कितना हो जाएगा नब्बे डिग्री हो जाएगा। इसी तरह से कह सकते हैं कि यहाँ साइन में अड़तीस डिग्री और साइन में ही बावन डिग्री, जब अड़तीस डिग्री बावन डिग्री जुटेगा तो कितना हो जाएगा, इसका भी मान हो जाएगा नब्बे डिग्री। यानी कि कहा जा सकता है कि यहाँ कॉस यह भी है कॉस, तो यह दोनों में से किसी एक को बदल देना है। अब यहाँ इस तरह से यह भी कह सकते हैं कि इसमें से भी किसी एक को बदलना है। तो ध्यान देने वाला बात यह है कि अगर इधर अड़तीस को बदलिएगा तो इधर भी अड़तीस को ही बदलना होगा, और इधर बावन को बदलिएगा तो भी इधर भी बावन को ही बदलना होगा। तो यहाँ क्या है कि हम लोग इधर से अड़तीस वाले को बदल दे, इधर भी अड़तीस वाले को बदल देना होगा। तो देखिए हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि कॉस अड़तीस के बदला में क्या लिख सकते हैं कि नब्बे माइनस में बावन, यानी कि नब्बे डिग्री में से बावन डिग्री घटेगा तो अड़तीस डिग्री के बराबर होगा, जो कि कोई भी उस पर प्रभाव नहीं पड़ने देगा। और इंटू यह पहले से ही क्या है कॉस बावन डिग्री पहले से ही है, यहाँ इंटू दीजिए चाहे मान दीजिए, उससे कोई भी अंतर नहीं आता है। हाई हाई क्लास में ये सब उतना कुछ नहीं देखा जाता है। यहाँ क्या है कि बोले थे कि जब यहाँ इधर से अड़तीस डिग्री वाले को बदलिएगा तो इधर वाले को भी अड़तीस डिग्री वाले को ही बदलना है, यानी कि साइन क्या हो जाएगा, साइन अड़तीस डिग्री के बदले में हम लोग क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं नब्बे माइनस में बावन, यानी कि साइन में अड़तीस के बदले में नब्बे में से बावन घटेगा तो अड़तीस ही रह जाएगा, उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ने देगा। अब उसके बाद क्या है, यह पहले से ही साइन बावन डिग्री है। तब देखिए कि यहाँ कॉस नब्बे माइनस थीटा, कॉस नब्बे माइनस थीटा का मान कितना हो जाएगा, साइन थीटा। ऐसे ही कह सकते हैं कि साइन नब्बे माइनस थीटा यह हो जाएगा कॉस थीटा। साइन थीटा बदल जाता है कॉस थीटा में, कॉस थीटा बदल जाता है साइन थीटा में। तब यहाँ कॉस नब्बे माइनस थीटा के बदले में हम लोग क्या लिख सकते हैं कि साइन थीटा और थीटा के मान कितना है, बावन डिग्री है, तो बावन डिग्री इंटू उसके बाद क्या है कि कॉस यहाँ बावन डिग्री, यहाँ क्या है कि कॉस बावन डिग्री तो पहले से ही है, माइनस यहाँ साइन, साइन नब्बे माइनस बावन है तो साइन बदल जाएगा कॉस में, यानी कि इसका मान कितना हो जाएगा कॉस बावन डिग्री, थीटा की जगह पर बावन डिग्री है और साइन बावन डिग्री तो पहले से ही है, यानी कि देखिए sine theta into cos theta, अब यह सूत्र लग जाएगा sine theta into cos theta बराबर वन। तो साइन थीटा का मान बावन डिग्री और कॉस यहाँ भी थीटा का मान बावन डिग्री, जो कि इसका मान कितना हो जाएगा वन माइनस यहाँ भी कॉस बावन डिग्री इंटू साइन बावन डिग्री, जब दोनों थीटा का मान बराबर है तो इसका भी मान कितना हो जाएगा वन, और जब वन में से वन घटेगा तो कितना हो जाएगा जीरो, जो कि यही तो लेकर आना था आंसर। देखिए अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखा जाएगा, क्या है, यदि tan two A, tan two A बराबर कॉट ए माइनस में 18 डिग्री, 18 डिग्री, जहां टू ए एक न्यून कोण है, क्या है, जहां टू ए एक न्यून कोण है तो ए का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि यहाँ इस स्थिति में ए का मान ज्ञात करना है। देखिए आपको ऐसा सवाल निश्चित रूप से एग्जाम में पेपर में देखने को मिलने वाला है, इसीलिए बार-बार इसके पहले भी एक सवाल उदाहरण में ऐसा मिल चुका है, तो उस समय भी बोले थे कि ऐसा सवाल को बार-बार रिवाइज जरूर करते रहना है और यह सवाल को कंफर्म बनाने आना चाहिए। तो देखिए क्या है, यहाँ टेन टू ए और बराबर में कॉट ए माइनस में 18 डिग्री, जबकि कह रहा है कि यहाँ जो टू ए है ना, तो यही टू ए एक न्यून कोण का रूप तैयार हो रहा है, जिसमें कि यह ए का मान ज्ञात करना है। तो देखिए दोनों में से किसी एक को बदलना है, इसको बदलना थोड़ा सा बदलने के लिए इसको भी बदल सकते हैं और इसको भी बदल सकते हैं, लेकिन यह थोड़ा सा पहले से ही माइनस के रूप में बारह है, इसीलिए कोशिश करना चाहिए कि इस रूप को बदला जाए। यानी कि क्या कह सकते हैं सूत्र में कॉट नब्बे माइनस थीटा का मान क्या हो जाता है टेन थीटा और ऐसे ही कह सकते हैं क्या कि टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या हो जाता है, कॉट थीटा। तो देखिए यहाँ टेन थीटा के जगह पर टू ए लिखा हुआ है, तो टेन थीटा के रूप में इस रूप में है और इसको इस रूप में बदलना है। तो कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, ध्यान देना है कि इसको टेन को लिख सकते हैं कि कॉट नब्बे माइनस में टू ए, क्योंकि थीटा की जगह पर टू ए है, यह कॉट में है तो यह भी कॉट के रूप में आ गया, बराबर यह क्या है, कॉट ए माइनस में 18 डिग्री। अब देखिए इधर भी कॉट है, इधर भी कॉट है, दोनों साइड के कॉट कॉट अगर कट जाएगा तो कितना माना गया, यह 90 माइनस में टू ए बराबर ए माइनस में 18 डिग्री। अब क्या करा जाएगा कि चर वाले को एक साइड और चर वाले को एक साइड, यानी कि ए वाले को एक साइड कर दीजिए, तो यहाँ टू ए माइनस में है, माइनस में टू ए, और यह प्लस में जो ए है उधर इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, माइनस में ए बराबर यह माइनस में 18, और यह जो प्लस में 90 डिग्री है तो उधर जाएगा तो माइनस में 90 डिग्री हो जाएगा, तो माइनस में 90। अब क्या हो जाएगा कि माइनस में टू ए और माइनस में ए मिल के कितना हो जाएगा, माइनस में थ्री ए बराबर यह माइनस में अठारह डिग्री और माइनस में नब्बे डिग्री मिल के कितना हो जाएगा, माइनस में एक सौ आठ डिग्री। यह माइनस माइनस वाला कहा जा सकता है कि कट गया। इसी तरह से तीन को भी यहीं से काटा जा सकता है, लेकिन चलिए हम लोग भाग में इसको लेकर चल सके। तब एक सौ आठ और जो गुना में तीन है तो इसको भाग में कर दीजिएगा तो भाग में आ जाएगा, और जो कटने वाला है तो कटा दीजिएगा। थ्री के नौ एक होगा, यानी कि अठारह बन जाएगा, तो तीन छक अठारह, यानी कि इसीलिए ए का मान कितना आ गया, ए बराबर छत्तीस डिग्री, यानी कि यही ए का मान निकालना था जो कि ए का मान निकल गया। और बोल भी रहा था कि टू ए एक न्यून कोण है, यानी कि टू ए, ए का मान यहाँ छत्तीस रखा जाएगा तो छत्तीस दूनी बहत्तर, जो कि नब्बे डिग्री से छोटा है, यानी कि यह न्यून कोण का रूप शर्त को पालन कर गया। और यहाँ ए का मान कितना आ गया, छत्तीस डिग्री आ गया है। देखिए अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार, क्या बोल रहा है, यदि टेन ए बराबर कॉट बी दे रहा है कि टेन ए बराबर कॉट बी, तो सिद्ध कीजिए कि ए प्लस बी, सिद्ध करना है, सिद्ध क्या करना है, ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, यानी कि ए और बी यह दोनों कोण का मान जोड़ दिया जाएगा तो नब्बे डिग्री के मान के बराबर आना चाहिए, इसी को सिद्ध करना है। तो देखिए यहाँ टेन ए और इधर से कॉट बी है, तो दोनों में से किसी एक को बदला जाएगा, यानी कि कह सकते हैं कि टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है कॉट थीटा, या कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा। तो यहां कॉट थीटा को इस रूप में लिख सकते हैं, चाहे टेन थीटा को इस रूप में हो गया। तो यहाँ टेन थीटा है तो टेन थीटा के बदला में यह कॉट थीटा इस रूप में लिखा जा सकता है, या यहाँ कॉट थीटा इस रूप में है तो इस रूप में लिखा जा सकता है। किसी भी एक को मान बदलकर रख देना है। तो देखिए इधर वाले को भी बदलिए चाहे इधर वाले को बदलिए, उससे कोई अंतर आने वाला नहीं है। तो इधर वाले को ही बदलिए, ज्यादा अच्छा रहेगा। तब क्या हो जाएगा कि हम लोग लिख सकते हैं टेन ए, टेन ए बराबर इधर वाले को बदलना है, यानी कि कॉट थीटा के बदला में हम लोग लिख, लिख सकते हैं कि टेन नब्बे माइनस थीटा। तो यहाँ थीटा नहीं लिख के यहाँ बी लिखा हुआ है, तो कॉट बी लिखा हुआ है, तो हम लोग लिख सकते हैं कि टेन नब्बे माइनस बी। तो इसके बदले में क्या लिख सकते हैं कि टेन नब्बे डिग्री माइनस में बी, इधर से टेन इधर से भी टेन टेन कट गया। अब क्या हो जाएगा, ध्यान देना है, यहाँ बच गया ए और इधर से बच गया नब्बे माइनस में बी, जो कि यह जो बी इधर माइनस में बी है तो इधर आएगा तो प्लस में लिखा जाएगा, यानी कि इसका मान कितना हो जाएगा ए, और यह इधर आएगा तो प्लस में बी बराबर में नब्बे डिग्री, जो कि यही तो सिद्ध करना था कि ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, और यह सिद्ध हो गया, यानी कि इतना आ गया प्रूव्ड। देखिए अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पांच क्या है, यदि sec four A, sec four A बराबर कॉसेक, कॉसेक ए माइनस बीस डिग्री, जहां फोर ए एक न्यून कोण है, यानी कि वही इसके पहले दो सवाल इस तरह का तो मिल चुका है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। इस स्थिति में भी वही ए का मान ही ज्ञात करना है। तो बता चुके हैं इस तरह के सवाल को पहले से कि कैसे बनाना है। इस इधर वाले मान को भी चाहिएगा तो बदल कर बनाया जा सकता है, लेकिन यह थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, इसीलिए इधर वाले को बदल दीजिए। तो देखिए क्या है कि कॉसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है सेक थीटा, और सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर हो जाता है कॉसेक थीटा। तो यह सेक थीटा के रूप में है, यानी कि इस रूप में है, तो हमको इस रूप में बदल देना है। तो इस रूप में बदलना है तो क्या लिख सकते हैं, कॉसेक कॉसेक नब्बे और यह थीटा के जगह पर क्या है, थीटा के जगह पर जो भी कुछ है उसी को लिखना है, यानी कि फोर ए है तो यहां लिख दीजिएगा फोर ए बराबर में इधर से कितना है कॉसेक ए माइनस में बीस डिग्री। अब क्या है, देखिए यह चिन्ह कब दिया जाता है, इम्प्लाई का, इम्प्लाई का चिन्ह दिया जाता है इस तरह से, चाहे हिंदी में या लिख दिया जाता है चाहे इंग्लिश में और लिखा जाता है। यह कब लिखा जाता है, जबकि बीच में बराबर का चिन्ह चलता है तब। तब यहाँ कॉसेक और इधर से भी कॉसेक दोनों साइड में है तो आसानी से कट जाएगा, बच गया क्या नब्बे डिग्री माइनस में फोर ए बराबर इधर से क्या है ए माइनस में बीस डिग्री। अब यही बात चर को एक साइड और चर को एक साइड कर दिया जाएगा, यानी कि ए को एक साइड में कीजिएगा तो यह माइनस में फोर ए, यह ए इधर प्लस में है तो इधर आएगा तो माइनस में ए हो जाएगा, तो माइनस में ए बराबर यह क्या है माइनस में बीस डिग्री और यह प्लस में नब्बे डिग्री इधर है तो उधर जाएगा तो माइनस में नब्बे डिग्री हो जाएगा, यानी कि माइनस में नब्बे डिग्री। तब क्या है कि माइनस में फोर ए और माइनस में ए मिल के हो जाएगा माइनस में फाइव ए बराबर यह माइनस में बीस डिग्री माइनस में नब्बे डिग्री मिल के कितना हो जाएगा माइनस में एक सौ दस डिग्री, माइनस माइनस दोनों साइड के कट जाएगा तो हो जाएगा ए बराबर कितना एक सौ दस बटा पाँच। यह कटेगा तो कितना हो जाएगा पाँच दूनी दस, फिर से हो जाएगा पाँच दूनी दस, यानी कि बाईस डिग्री। तो ए का मान कितना आ गया, ए का मान बाईस डिग्री आया। यही तो ए का ही मान ज्ञात करना था जो कि आ गया इतना। देखिए अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर छठा में क्या दिया हुआ है, यदि ए बी और सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण हो तो दिखाए कि इतना बराबर इतना, यानी कि एक त्रिभुज है ए बी और सी, जिसमें ए बी सी क्या है, किसी त्रिभुज ए बी सी वही जो है अंतःकोण का मान है, तो इस अंतःकोण के तीनों कोण के मान मिलाकर त्रिभुज में 180 डिग्री होता है, जो कि यह शर्त पालन होना चाहिए। तो यहां दे रहा है, क्या दे रहा है, sine B plus C by two equal to cos A by two. यहाँ ए बाई टू है और यहाँ B plus C by two है। तो देखिए क्या है, यह भी देखा जाए तो वैसे ही इसका भी रूप बदलना है। यहाँ यह प्लस के रूप में है और यहाँ यह प्लस प्लस के रूप में नहीं है, तो इसको बदलना थोड़ा सा ज्यादा भारी रूप ले लेगा, इसीलिए प्रयास किया जाएगा इसको बदलने के लिए। तो देखिए क्या है कि साइन 90 माइनस थीटा बराबर साइन बदल जाता है कॉस थीटा के रूप में, और इसी तरह से कॉस 90 माइनस में थीटा बराबर कॉस बदल जाता है साइन थीटा के रूप में। तब यहाँ कॉस ए माइनस टू है, ए बाई टू है, sorry cos A by two है, तो कॉस इस रूप में है तो इस रूप में साइन के रूप में बदल के रख देना है। तो क्या हो जाएगा कि sine sine B plus C by two, यह तो ज्यों का त्यों लिखा गया, बराबर यहाँ कॉस थीटा की जगह पर कितना है ए बाई टू, तो लिख सकते हैं हम लोग, क्या लिख सकते हैं कि साइन 90 माइनस में थीटा की जगह पर वही ए बाई टू। देखिए इधर भी आ गया साइन के रूप में और इधर भी आ गया साइन के रूप में, तो दोनों साइड के साइन साइन कट जाएगा, तो बचेगा क्या B plus C by two बराबर इधर से यह कितना आ गया 90 माइनस में ए बाई टू। देखिए अब चर को एक साइड कर दिया जाए और चर को एक साइड कर दिया जाए, यानी कि ए बाई टू इधर माइनस में आए तो इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, तब हो जाएगा b plus C by two और यह प्लस में ए बाई टू बराबर में 90 डिग्री यह बच जाएगा। तब क्या हो जाएगा कि यह बाटा का जोड़ कर दीजिएगा तो हो जाएगा बी प्लस सी और इधर से यह ए है तो ए बराबर में 90 डिग्री। तब देखिए बी सी ए है, इसको थोड़ा सा क्रमिक तरीके से लिख दिया जाए, यानी कह सकते हैं कि A plus B plus C तीनों को लिख दिए बराबर में यह नब्बे दूनी एक सौ अस्सी डिग्री। जब यह त्रिभुज का बात चल रहा था, त्रिभुज में तीनों कोण ए बी सी इसका अंतः कोण था, तो त्रिभुज के तीनों कोण अंतः कोण का मान मिलाकर 180 डिग्री होना चाहिए, जो कि यहाँ ए बी सी तीनों का मान मिलाकर 180 डिग्री हो गया, यानी कि यह त्रिभुज के लिए यह सत्यता जांच हो गया। देखिए अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है, साइन सड़सठ डिग्री, साइन सड़सठ डिग्री प्लस में कॉस 75 डिग्री को 0 डिग्री और 45 डिग्री के बीच, कितना 0 डिग्री और 45 डिग्री के बीच के कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कीजिए। इसके जैसा एक सवाल पहले से बनवाया जा चुका है। यह क्या है कि यह जो भी दिया हुआ है ना, तो इसको 0 और 45 के बीच में मान को बदल के रख देना है। तो देखिए क्या है कि ऐसा कुछ बदलाव करना है जिससे कि मान 0 और 45 के बीच में आ जाए, उससे 12 नहीं होना चाहिए। यानी कि 45 डिग्री से देखिए यहाँ 67 डिग्री है जो कि 45 से 12 है, और यहाँ 75 डिग्री है जो कि अभी 45 से 12 है। तो इसको प्रयास करना है कि 0 45 के बीच में कर दिया जाए। तो यहाँ सूत्र क्या होता है कि साइन 90 माइनस थीटा बदल जाता है कॉस थीटा में, और ऐसे ही क्या होता है कि कॉस 90 माइनस थीटा यह बदल जाता है साइन थीटा के रूप में। तो जब यह इस रूप में बदल जाता है तो प्रयास करना है कि इसको हम लोग रूप बदले। तब देखिए क्या है, इसको जब बदलिएगा तब लिख सकते हैं कि साइन सड़सठ के बदला में, सड़सठ के बदला में हम लोग क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं साइन 90 माइनस में 23 डिग्री, क्योंकि जब 90 डिग्री में से 23 डिग्री घटेगा तो 67 डिग्री के बराबर ही होगा। तब क्या है, एक बार करके देख लीजिए, 90 में से यह 67 घटेगा तो कितना, 10 में से 7 घटेगा तो 3, और यह हो जाएगा 8 में से 6 घटेगा तो 2, यानी कि 23 डिग्री आएगा, जो कि 23 डिग्री लिख दिए हैं। और <coughs> प्लस में इधर कॉस 75 डिग्री है तो इसके बदले में क्या लिख सकते हैं, कॉस 90 माइनस में 15 डिग्री आसानी से लिख सकते हैं, क्योंकि 75 के बदले में 90 में से 15 घटिएगा, घटाइएगा तो 75 आएगा। अब क्या हो जाएगा कि यहाँ, यहाँ साइन 90 माइनस थीटा, साइन 90 माइनस थीटा को कॉस थीटा में इसमें बदल, इसको बदल दिया जा सकता है, और कॉस 90 माइनस थीटा इसको भी साइन थीटा के रूप में बदला जा सकता है। तो साइन यहाँ साइन 90 माइनस थीटा है तो यहाँ हो जाएगा कि कॉस थीटा के रूप में कितना है, 23 डिग्री, प्लस में यहाँ कॉस 90 माइनस थीटा, इस कॉस को साइन के रूप में बदल जाएगा, तो साइन 90 माइनस में यह थीटा की जगह पर कितना है, 15 डिग्री है, जो कि यह बदल बन गया, बदल गया, और यह 0 और 45 के बीच में आ गया, यानी 23 डिग्री 15 डिग्री। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो कृपया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर शेयर जरूर कर दे।